नमस्कार जी मिरा नामे मीमू बताने जा रहे हूँ इस रहस में मंदिर के बारे में जानकर हो जाएंगे आप हैरान कभी दिखता है तो कभी हो जाता है गाया नागेश्वर महादेव मंदिर भारत एक बहुत पुरानी सभिता और संस्कृती वाला देश है जो बिविदिता से बरा हुआ है इस तेश में कई धर्मों के लोग साथ मिलकर बड़े प्यार से रहते हैं यहाँ पर ऐसी ऐसी चीजें और रहस चुपे हुए हैं जिनको आज तक कोई सुलजा नहीं पाया है जहां की बिविदिता बरी संस्कृती, बागौलिक स्ति जल्वाईयों को देखने के लिए पुरी दुनिया से लोग आते रहते हैं भारत में सबसे ज़्यादा परियटक यहां के मंदिरों को देखने के लिए आते हैं यहां के कई ऐसे मंदिर हैं जो आश्चरयों और रहस्यों से भरी हुए हैं भरत में करोडों देवी देवता हैं और उनके करोडों छोटे बड़े मंदिर हैं यहां हर जगे के मंदिरों की अपनी ये कलग खासियत है बेदेशी परियटक इनकी बनावट विशेष्टा इतिहास और इसके महत को चानने के लिए बार बार आते हैं भरत की संस्क्रती बहुत पुरानी हैं इसलिए यहां कई मंदिर हजारों सालों से भी पुराने हैं कई मंदिरों का अपना रहस भी है जिसे आज तक कोई सुर्जा नहीं सका है आज आमें कैसे ही मंदिर के बारे में बात करने जा रहे हैं जो रहसों से भरा हुआ है या मंदिर कभी दिखता है और कभी कायब हो जाता है आप इस बात की कर्पना भी नहीं कर सकते हैं कि या किस वज़े से होता है नागेश्वर महादेव मंदिर समुंदर के बीच में बना हुआ है भारत में एक ऐसा मंदिर है जो समय समय पर ही दिखता है या और मंदिरों की तरह पुरे समय नहीं दिखता है दरसल यह मंदिर समुंदर के बीच में बना हुआ है इस वज़े से जब पानी कम होता है तभी यह दिखता है और जब पानी बढ़ जाता है तो यह मंदिर पानी में डूब जाता है यह मंदिर भववान शीप का है नागेश्वर महादी मंदिर जो अरब सागर के ठीक सामने और बडोदरा से 40 किलोमिटर दूर इस्तित है इस मंदिर की सबसे खास बात यहा है कि यहाँ पर लोग तभी जाते हैं जब समुद्रस में जवार कम होता है इसी तोरान मंदिर का शीवलिंग दिखाई देता है अगर आप इस अजूबे से भरे मंदिर के दर्शन करना चाहते हैं तो जल्दी अपनी योजना बना लीजे और निकल जाईए गुजरात के ब्रमण पर कभी न कभी तो समुद्र में पानी कम होगा ही इस दुरान आप इस मंदिर्स में भगवान शीव के दर्शन करके अपनी इच्छा नुसार फल पा सकते हैं धन्यवाद मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें